Pakistan के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही oladoc ऐप डाउनलोड करें। oladoc, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।
हर कोई औरत जब वो प्रेग्नेंट होती है तो वो उस 9 महीने के कंप्लीट होने का इंतज़ार कर रही होती हैं कि कब वो टाइम पूरा हो और वो अपने नए होने वाले बच्चे को अपने हाथों में उठाए। इसी तरह से हर कोई पेशेंट का बहुत ही कॉमन क्वेश्चन होता है कि डॉक्टर मेरी ड्यू डेट क्या है। चलें इस पे आज हम डिस्कशन करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर माला शहानी है। मैं as a consultant gynaecologist and obstetrician Altamash general hospital में अपनी क्लिनिक कर रही होती हूँ। आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि अपनी due date को कैसे कैलकुलेट किया जाता है। असल में एक आम जो हमारी आम पब्लिक है उसका कॉन्सेप्ट ये है कि एक प्रेगनेंसी 9 मंथ की होती है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक प्रेगनेंसी की जो पूरी ड्यूरेशन होती है वो 40 वीक्स या 280 डेज़ की होती है और एक प्रेगनेंसी को हम तब से काउंट करते हैं जब उसके लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड आ रहे होते हैं। काफ़ी पेशेंट्स का ये सवाल होता है कि डॉक्टर लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड से क्यों प्रेगनेंसी काउंट की जा रही है, जबकि मैं प्रेग्नेंट तो उस टाइम नहीं हुई होंगी, मैं तो अपने पीरियड्स के काफ़ी टाइम के बाद प्रेग्नेंट हुई हूँ। तो इसका जवाब ये है कि जब जो हमारे ओवरीज होती हैं, ओवरी में एक मच्योर एग होता है, उसकी ग्रोथ पीरियड्स के फर्स्ट डे से ही शुरू हो जाती है और जब वो फर्टिलाइज़ होता है, जब कॉन्सेप्शन होता है तो वो एग ऑलरेडी 2 वीक्स का हुआ होता है और जब हम अपनी प्रेगनेंसी टेस्ट के ज़रिए प्रेगनेंसी कंफर्म करते हैं तो हम ऑलरेडी 4 वीक्स प्रेग्नेंट होते हैं, यानी कि हमारा दूसरा महीना शुरू हो चुका होता है। ठीक है, तो इस तरीके से हम अपनी due date kaise calculate करेंगे। बहुत ही सिंपल रूल होता है जिसको कहते हैं नेगल्स रूल। नेगल्स रूल के ज़रिए आपको अपनी लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड डेट में 3 मंथ्स जो उस महीने में आइए उस महीने के 3 मंथ्स पीछे जाएं, डेट में 7 डेज ऐड कर दें और एक साल बढ़ा दें। फॉर एग्जांपल, अगर किसी की लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड की डेट 10 अक्टूबर है, अगर 3 महीने हम पीछे जाते हैं सितंबर, अगस्त, जुलाई, तो उसकी ड्यू जो मंथ होगा वो होगा जुलाई और 10th date में अगर आप 7 डेज़ ऐड कर दें तो हो जाएगा 17 जुलाई और 2023 में 1 ईयर ऐड कर दें तो वो हो जाएगा 2024, यानी कि इस पेशेंट की एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी या ड्यू डेट जो हो जाएगी वो हो जाएगी 17 अक्टूबर 2024।
दूसरा मेथड जो बहुत ही सिंपल है, जो मैं आम तौर पे अपनी प्रैक्टिस में यूज़ कर रही होती हूँ, वो है सिंपली आप इस 10 अक्टूबर 2024 में 9 मंथ्स और 2023 में 9 मंथ्स और 7 डेज़ ऐड कर दें। फॉर एग्जांपल अगर 10th को आए हैं तो 7 डेज़ ऐड करके 17th, अगर अक्टूबर में आए हैं तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, 17th of July 2024 में इनकी ड्यू डेट होगी या एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी होगी। अच्छा, कुछ पेशेंट्स ऐसे होते हैं जिनके पीरियड्स इरेगुलर होते हैं और पीरियड्स इरेगुलर होने की वजह से उनको अपनी लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड की डेट याद भी नहीं होती है। तो इनमें 2-3 ऑल्टरनेटिव्स हैं जिसके ज़रिए हम ड्यू डेट कैलकुलेट कर सकते हैं। ऐसे पेशेंट में सबसे इम्पोर्टेंट होता है अल्ट्रासाउंड, जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर शुरू के 3 महीनों में हम पहला अल्ट्रासाउंड करवाते हैं, उसके ज़रिए एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी और जो भी उनकी अक्यूरेट जेस्टेशनल एज हो वो कैलकुलेट की जाती है। दूसरा रूल जो बहुत ही रफ या फिर रफली यूज़ करते हैं वो होता है beta HCG, human chorionic gonadotropin ऐसा हार्मोन है जो फर्टिलाइजेशन के बाद हमारे ब्लड में आ जाता है, यानी कि लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड्स के ऑलमोस्ट 3 to 4 weeks के बाद और यूरिन में 4 वीक्स के बाद आता है। तो अगर हम प्रेगनेंसी टेस्ट इसी बीच में कर रहे हैं और हमारी प्रेगनेंसी कंफर्म हो रही है तो रफली इससे भी हम ड्यू डेट का अंदाज़ा लगा सकते हैं, या फिर बीटा HCG की जो हमारी लेबॉरेटरी लेवल्स देती है उसमें भी वो रेंज एक बता देती है कि ये इस रेंज, इस वीक की रेंज में पड़ रहा है। तीसरा मेथड, अगर कोई भी पेशेंट अपने ओवुलेशन ट्रैक कर रहे हैं, ओवुलेशन किट्स के ज़रिए, अपने सिम्टम्स के ज़रिए और अपने इंटरकोर्स की डेट भी याद है, तो उनको कंफर्म होता है कि हमारा कॉन्सेप्शन कब हुआ है। अगर उनको अपनी वो कॉन्सेप्शन डेट याद है, अगर उसमें 266 डेज़ ऐड करें तो आपको आपकी ड्यू डेट मिल जाएगी। अच्छा, अब बहुत सारे पेशेंट्स का ये भी क्वेश्चन होता है कि मैं हर अल्ट्रासाउंड में मेरी expected date of delivery change हो रही होती है। जी बिल्कुल, ये बिल्कुल सही है, क्योंकि अल्ट्रासाउंड आपकी ड्यू डेट हर टाइम कैलकुलेट करता है, वो बेबी की ग्रोथ चेक कर रहा होता है। उसमें बच्चे की ग्रोथ कभी ज़्यादा हो जाती है, कभी कम हो जाती है, जो किसी बिनाइन उसकी वजह से या वो बहुत ही कॉमन है, वो उसके सेंटीमीटर्स में या मिलीमीटर्स में चेक कर रहा होता है, head circumference, femur length, abdominal circumference और इन सब चीज़ों को मिला जुला के, क्योंकि वो तो एक टेक्निक है ना, वो स्किल है एक कि वो एक मशीन के ज़रिए हम पैरामीटर्स चेक कर रहे हैं। तो इसी वजह से सिर्फ फर्स्ट ट्राइमेस्टर अल्ट्रासाउंड को हम रिलायबल समझते हैं ड्यू डेट कैलकुलेट करने के लिए। उसके बाद वाले अल्ट्रासाउंड में सिर्फ फीटल ग्रोथ असेस की जा सकती है, लेकिन ड्यू डेट का अंदाज़ा एक्यूरेटली नहीं लगाया जा सकता। एक और चीज़, बहुत सारे पेशेंट्स का ये मानना होता है कि क्या जो आप मुझे ड्यू डेट दे रही हैं वो मेरी एग्जैक्ट डिलीवरी की डेट होगी? नो, ये बिल्कुल भी सच नहीं है। जो ड्यू डेट होती है वो कभी भी delivery date नहीं हो सकती। सिर्फ 4% लोग ऐसे हैं जिसमें उनको जो ड्यू डेट दी जाती है उसमें ही डिलीवरी हो जाती है। ज़्यादातर लोगों को जो डिलीवरी की एक टर्म बेबी होता है वो 37 वीक से 41 वीक्स के बीच में होता है। तो जो औरतें लेबर पेन में जा सकती हैं उनके लेबर पेन 37 से 41 वीक्स के बीच में कभी भी शुरू हो सकते हैं। उसके अलावा अगर सिजेरियन सेक्शन करना है तो उन पेशेंट्स को किसी भी कंडीशन की वजह से लेबर पेन में जाने से पहले ही, जब हमें पता है बेबी टर्म पे आ चुका है, बेबी मैच्योर हो चुका है, तो हम 37 से 41 वीक्स के बीच में कभी भी सिजेरियन कर देते हैं। उसके अलावा अगर कोई भी ऐसी मेडिकल कंडीशन है जो ऑब्स्टेट्रिशियन को डिसीजन लेना पड़ रहा है कि उसकी सिजेरियन या डिलीवरी की डेट चेंज की जाए, तो उस हवाले से भी चेंज कर सकते हैं। तो ये हमेशा नहीं होता है कि ड्यू डेट ही delivery date हो। सबसे इम्पोर्टेंट है कि जब भी बेबी पैदा हो वो बहुत हेल्दी हो और बहुत ही सही से ग्रो किया हुआ हो, उसमें कोई एबनॉर्मलिटी नहीं हो, माँ और बच्चे सेहतमंद रहें। आपको ऐसा कोई भी क्यूरी हो, ऐसे कोई भी सवाल का जवाब चाहिए या फिर अपनी प्रेगनेंसी से रिलेटेड और प्रेगनेंसी के 9 मंथ के चेकअप के लिए, उससे डिलीवरी और सिजेरियन सेक्शन के किसी भी क्यूरी के लिए आप मेरी अपॉइंटमेंट ले सकते हैं अल्तमश जनरल हॉस्पिटल या फिर oladoc के ज़रिए ऑनलाइन और फिज़िकल कंसल्टेशन दोनों ले सकते हैं। शुक्रिया।
पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। लाखों लोगों की तरह पाकिस्तान के सबसे बड़े डॉक्टर नेटवर्क का फायदा उठाएं और आज ही oladoc ऐप डाउनलोड करें। oladoc, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से।